Hello everyone, welcome back to Shivi Studyship. हम पढ़ रहे हैं हिस्ट्री ऑफ मेडिवल इंडिया, जिसे लिखा है Satish Chandra जी ने। बुक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप चाहे किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, यहाँ पर आपको हिस्ट्री से जुड़ी एक एक बात बहुत ही अच्छे से समझ में आने वाली है। और जब आप फैक्ट्स को याद करेंगे, क्योंकि जो हमारे वनडे एग्जाम होता है उसमें ज़्यादा फैक्ट्स ही आते हैं, तो वहाँ पर आपको पता होगा, क्योंकि जब आपको पीछे की स्टोरी नहीं पता होगी तो फैक्ट्स को रटना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पर ये जो लेक्चर्स हैं आपकी उन्हीं में हेल्प करेंगे। आप चाहे तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, वहाँ पर आपको सभी नोटिफिकेशन पीडीएफ टाइमली आपको अवेलेबल करा दी जाएंगी। तो चलिए आप अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। हम पढ़ रहे थे इसमें चैप्टर नंबर सेवन the Delhi सल्तनत, सेकेंड पार्ट था जो उसका, और इस वीडियो का, इस चैप्टर का ये मेरा थर्ड पार्ट होने वाला है, क्योंकि चैप्टर काफ़ी लंबे हो जाते हैं तो एक बार में पूरा पढ़ाना बहुत मुश्किल हो जाता है। आपके लिए भी मुश्किल होगा और मेरे लिए भी होगा। वीडियो प्लीज़ अच्छी लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब आप चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो आज का हमारा टॉपिक है इंटरनल रिफॉर्म्स एंड एक्सपेरिमेंट। इसमें हम बात कर रहे हैं ट्वेल्व हंड्रेड से लेके फोर्टीन हंड्रेड एडी के जो बीच का टाइम था, ठीक है, जिसमें कुतुबुद्दीन ऐबक से लेके स्लेव डायनेस्टी से लेके हमने खिलजी डायनेस्टी तक की बात करी, ओके। और उसके बीच के जो हमने कि किस तरह से दिल्ली सल्तनत का जो टाइम था, अ, उसने वर्क किया, ठीक है। जो एक्सपेंशन था नॉर्थ इंडिया में तो एक्सपेंशन रहा ही है, जो स्लेव डायनेस्टी थी वहाँ से ही जो एक्सपेंशन था नॉर्थ इंडिया में तो अच्छा खासा चल रहा था, लेकिन साउथ इंडिया में आते आते कौन सी टाइम की, मतलब कौन सी डायनेस्टी थी, जैसे कि जो खिलजी डायनेस्टी थी उसने सबसे ज़्यादा साउथ में पहली बार, ठीक है ना, जो एरिया था उसको कॉन्क्वायर किया। उसके बाद फिर जो खिलजी डायनेस्टी के बाद यहाँ पर हम देखते हैं कि एक और डायनेस्टी आती है जिसमें मोहम्मद बिन तुगलक होते हैं, ठीक है ना, तुगलक डायनेस्टी जो होती है, उसमें देखा जो मोहम्मद बिन तुगलक थे वो भी उस चीज़ को बिल्कुल मेंटेन करके रखते हैं जो चीज़ अलाउद्दीन खिलजी ने करके रखी थी साउथ तक जो एरिया था उसको कॉन्क्वायर करके, ओके। तो यहाँ पर अब हम देखते हैं कि दिल्ली सल्तनत में कौन से रिफॉर्म्स किए जाते हैं, क्या एक्सपेरिमेंट्स किए जाते हैं जिससे कि जो दिल्ली सल्तनत है वो बहुत ही अच्छे से काम कर सके। जैसे कि हम हर बार पढ़ते आ रहे हैं, लास्ट लेक्चर में हमने, अ, जो अलाउद्दीन खिलजी थे उसके बारे में बहुत कुछ पढ़ा था। अलाउद्दीन जो खिलजी थे, जब वो जैसे ही थ्रोन पर आते हैं, ठीक है, तो दिल्ली सल्तनत की जो पोजीशन थी वो वैसे तो पहले से काफ़ी कंसोलिडेट करके रखी हुई थी जलालुद्दीन खिलजी ने, जो अलाउद्दीन खिलजी के फादर इन लॉ थे, काफ़ी पहले से ही अच्छी थी। लेकिन उसके बाद जब अलाउद्दीन खिलजी का टाइम पीरियड आता है तो जो सेंट्रल पोजीशन होती है दिल्ली की वो और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाती है, क्योंकि जो अलाउद्दीन खिलजी था ये बहुत ही अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर था। इनके पार्ट जो इनके पास जो एरिया था उसमें जो अपर गंगा वैली है, ठीक है, ईस्टर्न राजस्थान, ये पूरा इनके कंट्रोल में था नॉर्दर्न इंडिया का। Okay, Sultan to undertake a series of internal reforms and experiment aimed at improving the administration, strengthening the army, gearing up the machinery of the land revenue administration. Okay, तो इन्होंने अपने एरिया को बहुत ही अच्छे से चलाने के लिए बहुत सारे इंटरनल रिफॉर्म्स किए, एक्सपेरिमेंट किए, ये प्रूव करने के लिए कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो बहुत ही अच्छे से कैसे काम कर सकता है, हम आर्मी को कैसे स्ट्रांग बना सकते हैं, जो मशीनरी है लैंड रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन के लिए वो कैसे बेस्ट की जा सकती है, ठीक है। इसके लिए वो बहुत सारे स्टेप्स लेते हैं और उसको इम्प्रूव करने के लिए बहुत सारी चीज़ें करते हैं, जैसे कि कल्टीवेशन में कुछ इंप्रूवमेंट लेकर आते हैं, जो सिटीज़न होता है उनके वेलफेयर के लिए कुछ काम करते हैं, जैसे कि टाउन्स वगैरह की बहुत ज़्यादा उस टाइम पे बनाए जाते हैं।
Not all the measures were success, uh, successful, but they mark important departures. And some of the experiment failed on account of lack of experience, some because they were not well conceived on the account of opposition of vested interest. देखिए अब हर कोई भी चीज़ हम करते हैं, कोई भी एक्सपेरिमेंट करते हैं, कोई भी एक्सपेरिमेंट ऐसा तो नहीं है ना कि हर बार कामयाब हो जाए। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो फेल हो जाती हैं, लेकिन उनसे कहीं ना कहीं हमें एक एक्सपीरियंस मिल जाता है कि जब हम दोबारा उस चीज़ को करें तो हम उसे और अच्छे से कर पाएँ। तो यहाँ पर भी यही होता है कि जो अलाउद्दीन खिलजी होते हैं या फिर और भी जो लोग होते हैं, जब वो कोई भी एक्सपेरिमेंट करते थे या कुछ में रिफॉर्म लाने की कोशिश करते थे तो ज़रूरी नहीं था कि वो हर बार एकदम जैसा वो सोच रहे हैं वैसे ही उसका रिजल्ट मिले। बहुत बार वो फेल भी हो जाते थे, लेकिन उससे क्या मिलता था, उन्हें एक एक्सपीरियंस मिलता था, आगे जब भी वो उस काम को करेंगे तो उसको एक अच्छे तरीके से वो कर पाएंगे। Okay, They do, however, show that Turkish, uh, Turkish state has now acquired a measure of stability and it was no longer concerned merely with the warfare, law and order. ठीक है, तो जब ये जो तुर्किश रूलर होते हैं ये बहुत ही अच्छे से स्टेबल हो जाते हैं, उसके बाद ये इन सारे रिफॉर्म्स को करते हैं अपनी जो स्टेबिलिटी होती है उसको और अच्छे से करने के लिए, अपने लॉ ऑर्डर्स को मेंटेन करने के लिए। अब यहाँ पर जो अलाउद्दीन खिलजी है वो एक रिफॉर्म लेकर आता है और वो रिफॉर्म होता है उसका मार्केट कंट्रोल, ठीक है ना, और Agrarian Policy लेकर आता है वो अलाउद्दीन खिलजी। इसमें जो मार्केट में जो प्राइस होते हैं चीज़ों के वो फिक्स कर देता है और ये सोचता है कि चीज़ों का जो प्राइस है वो कम से कम रखा जाए। अब हम देखते हैं, For contemporaries, Alauddin measures to control the market was one of the great wonders of the world. इसकी जो ये मार्केट पॉलिसी थी ये ना केवल सिर्फ भारत में फेमस है बल्कि पूरी दुनिया में फेमस है। जो उसकी मार्केट कंट्रोल था वो इसने इतना बेस्ट कर लिया था। In a series of orders after his return from the Chittor campaign, Alauddin sought to fix the cost of all the commodities from the food grain, sugar, cooking oil to a needle, from costly imported clothes to cloth, cattle, slave boys and girls. यहाँ पर इसने हर चीज़ का जो प्राइस था, ठीक है, उसको फिक्स कर दिया था। जब ये चित्तौड़ कैंपेन से वापस लौटा तो जितनी भी कमोडिटीज़ थी, food grain, sugar, cooking oil, हर चीज़ एक सुई तक, ठीक है, इसने हर चीज़ के जो प्राइस थे, ये चाहता था कि हर चीज़ का जो प्राइस है वो फिक्स हो जाए, ठीक है, कोई भी काला बाजारी जैसी चीज़ ना आए कि कोई भी महंगा कुछ भी बढ़ा चढ़ा के बेचे जा रहा है। For the purpose he set up 3 markets at Delhi. इसने इस चीज़ के लिए इसने दिल्ली में 3 मार्केट को स्टैब्लिश कर दिया। पहली मार्केट थी फूड ग्रेन के लिए, दूसरी मार्केट थी कपड़ों के लिए और तीसरी मार्केट थी हॉर्सेस के लिए, ठीक है, स्लेव्स, कैटल, इन तीनों के लिए। Each market was under the control of higher officers called Shahana, who maintain a register of the merchant and strictly control the shopkeepers and the prices. यहाँ पर ये तीनों मार्केट में ही इसने अपने हायर ऑफिसर्स को बैठा दिया और उनको कहा जाता था शहाना, ठीक है, जो इन मार्केट्स को कंट्रोल कर रहे हैं जो ऑफिसर, हायर ऑफिसर्स, उनको शहाना बोला जाता था। और ये एक रजिस्टर मेंटेन रखते थे जिसमें सारे जो भी मर्चेंट्स होते हैं, जो भी वहाँ पर व्यापारी आ रहे हैं, शॉपकीपर आ रहे हैं, उन सब का रिकॉर्ड रखते थे कि कहाँ वो शॉप लगा रहे हैं, कितना वो किस चीज़ का प्राइस रख रहे हैं, कितने में बेच रहे हैं। ये सब जो रेगुलेशन थी प्राइसेस के ऊपर, स्पेशली जो फूड ग्रेन के ऊपर, ठीक है, a constant concern of medieval rulers because without the supply of cheap food grain to the town they could not hope to enjoy the support of the citizen and the army station there.
देखिए ये चाहता था कि जो फूड ग्रेन है वो बहुत सब, वो उसकी जो सप्लाई है वो बहुत सस्ती हो जाए, जिससे कि जो हर इंसान है, ठीक है, वो उस चीज़ का फ़ायदा ले सके, ठीक है। But Alauddin had some additional reason for controlling the market, लेकिन इसके अलावा भी इसके अपने कुछ रीजंस थे। The Mongols invasion of Delhi had pointed the need to raise a large army to check them. देखिए उस समय भी जो मंगोल्स का अटैक था वो दिल्ली पर कभी भी खतरा मतलब हमेशा लगा रहता था कि मंगोल्स का ना जाने कहाँ से अटैक हो जाए, तो उसके लिए इन्हें एक बहुत बड़ी आर्मी को रेज करना था, ठीक है, एक बहुत बड़ी आर्मी रखनी थी। But such an army would soon exhaust his treasure unless he could lower the prices and hence lower their salaries. To realize his objective, Alauddin proceeded in characteristically thoroughly way. In order to ensure regular supply of cheap food grain, he declared that the land revenue in the Doab region, this is area extending from the Meerut near the Yamuna to the border of Kara near Allahabad, would be paid directly to the state. अब यहाँ पर इसे बड़ी आर्मी मेंटेन करनी है, बड़ी आर्मी को मेंटेन करने के लिए सैलरी भी तो देनी पड़ेगी, उनके खाने पीने का खर्चा भी तो उठाना पड़ेगा। लेकिन इतनी सार वॉर करनी, इतनी सारी जो वॉर इसकी लाइफ में चल रही थी, उस वजह से जो खजाना था वो भी धीरे धीरे एग्जॉस्ट होता जा रहा था। इसने सोचा कि कुछ तो करना पड़ेगा। इसने सोचा कि अगर मैं फूड ग्रेन की जो सप्लाई है वो चीप कर देता हूँ तो उससे भी एक फ़ायदा हो सकता है मुझे। लेकिन इसके, इसके साथ साथ इसने एक चीज़ और डिक्लेयर करी कि जो दोआब रीजन है, देखो हम सबको पता है जो दोआब रीजन होता है किसी भी रिवर के बीच में जो एक फर्टाइल लैंड होता है उस पर फसल बहुत अच्छी होती है, ठीक है, और जहाँ फसल अच्छी है तो वहाँ से लैंड रेवेन्यू अच्छा आएगा। तो उसने यही कहा कि अब कहीं पर कोई भी अगर हमें रेवेन्यू लेना है, ठीक है, तो वो डायरेक्टली क्या होगा, वो स्टेट लेगा, ठीक है। यहाँ पर अब बीच का जो मीडिएटर था उसका जो काम है वो हटा दिया, क्योंकि आधा तो वही खा जाते थे। तो इसलिए मेरठ से लेके जो कारा इलाहाबाद है उसने कहा कि वो स्टेट को डायरेक्टली पे करेंगे। अब जो गांव है, गांव में सीधे जो राजा के जो ऑफिसर्स हैं वो जाएंगे और सीधा वहाँ से टैक्स लेकर आएंगे, ओके। कोई एकता वेकता नहीं होगा कि भाई ये इतने एकता इसको दे दिए, इतने एकता इसको दे दिया, अब ये लैंड रेवेन्यू करेगा, ठीक है, उसके बाद फिर ये किंग को देगा, ऐसा नहीं होगा। अब डायरेक्टली स्टेट खुद जाएगा विलेजेस, जो विलेजर्स हैं उनके पास अपना टैक्स लेने के लिए। Further the land revenue were raised to half of the produce. और उसने क्या कर दिया कि किसान जो भी कुछ उगाएगा, ठीक है, वो जितने भी प्राइस में बिकेगा उसका फिफ्टी परसेंट सीधा किसको जाएगा, स्टेट को जाएगा। शुरुआत में ये जो किसान थे उनको बड़ी हैवी चार्जेस लगे कि आधा तो स्टेट को ही चला गया। And Alauddin adopted a number of measures which we shall not later to cope with the situation by raising the state demand, generally obliging peasant to pay it in a cash. और पीजेंट से ये कहा गया कि वो जो भी देंगे, ठीक है, फिफ्टी परसेंट जो भी लैंड रेवेन्यू होगा कैश में देंगे। तो अब पीजेंट को यहाँ मुसीबत ये आने लगी कि उनको भैया उन्हें रेवेन्यू तो देना ही देना, तो उसके लिए ना फोर्सफुली जो भी उनके फूड ग्रेन है उन्हें वो बेचने ही पड़ेंगे, और कभी-कभी वो उनको एक लो प्राइस पे भी बेचने पड़ते थे। और यहाँ पर जो, अ, पीजेंट थे वो अपने ये जो फूड ग्रेन्स थे ये बंजारास को बेचते थे, और ये बंजारा कौन होते थे, जो अब उसको कैरी करके किसी दूसरे टाउन लेकर जाएंगे और वहाँ पर उनको एक फिक्स प्राइस पे बेचेंगे, जो कि स्टेट ने एक फिक्स प्राइस रख दिया, उस प्राइस पे बेचेंगे।
To ensure that there was no hoarding all the Banjaras were register. यहाँ पर जिससे कोई बंजारा अपने पास एक बहुत ही बड़ी अमाउंट में कोई भी फूड ग्रेन है उसे इकट्ठा करके ना रख ले कि भाई टाइम आने में महंगा बेचूंगा, इसीलिए ये जो बंजाराज है इनको भी, इनका भी जो नाम है वो रजिस्टर किया गया कि कोई ऐसा ना हो कि बहुत सारा छुपा के रख लिया, हर एक का रिकॉर्ड होना चाहिए। And their agents and their family member were held collectively responsible for any violation. और यहाँ तक कि उनका जो परिवार है वो भी पूरी तरह से इस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता था, अगर ये कुछ भी गड़बड़ करेंगे तो उनके परिवार तक को पूरी को पनिशमेंट मिलेगी। As for the check, the state itself set up a warehouses, sorry, warehouses and stocked them with food grain which were released whenever there was a famine or a threat of shortfall in a supply. इसके साथ साथ जो स्टेट था उसने बड़े-बड़े गोदाम बनवाए हुए थे जिसमें वो फूड ग्रेन को एक स्टॉक में जमा करके रखता था कि कभी कोई फेमाइन आ जाता है या किसी भी तरह की कोई कमी हो जाती है तो वो इस फूड ग्रेन का इस्तेमाल कर सके। Alauddin kept himself constantly informed of everything and very harsh punishment was given if any shopkeeper charged a higher price. ठीक है, अगर कोई भी शॉपकीपर जो स्टेट ने प्राइस फिक्स किया हुआ है अगर उस प्राइस को ना फॉलो करके कोई अपनी तरफ से बढ़ा चढ़ा के किसी हायर प्राइस में उस चीज़ को बेच रहा है तो उसके लिए बहुत ही हार्श पनिशमेंट होते थे। या अगर कोई भी अपने कस्टमर को चीट करने की कोशिश कर रहा है, जो वेट और मेजर्स होते हैं, ठीक है, है ना, गलत वेट और मेज़र का यूज़ करके किसी को होता है ना, एक किलो सामान है और वो जो एक किलो का जो होता है, जो वेट होता है उसमें कुछ गड़बड़ ऐसी कर रखी है, वो एक किलो का है ही नहीं, बस दिखने में एक किलो का लग रहा है वो, और उतना ही सामान दे दिया उसको, तो ये तो चीट करना होता है अपने कस्टमर्स को, तो कोई ऐसा ना करे, इसीलिए उनके लिए पनिशमेंट रखे गए। यहाँ पर जो हिस्टोरियन है वो बताते हैं कि जो प्राइसेस थे were not allowed to be increased by a dime और पैसा even during the time and of famine. ठीक है, कि अगर फेमाइन भी पड़ जाता है, कुछ भी हो जाता है, कि जब भी आप चीज़ें होता है ना कम रह जाती हैं तो उस टाइम पे महंगाई बढ़ जाती है, लेकिन Alauddin Khilji के टाइम पे ऐसा भी नहीं था कि अगर मैं, अगर वो किसी चीज़ की कमी पड़ गई तो उसको महंगा कर दिया, नहीं, जो फिक्स है तो फिक्स है। Thus wheat sold at 7.5 jital a man and a barley at 4 jital, good quality rice at 5 jital. तो यहाँ पर ये प्राइस बताया हुआ है कि जो गेहूँ है उसका प्राइस क्या था, बार्ले का प्राइस क्या था और जो राइस है उसका प्राइस क्या था। The permanence of a prices in the grain market was a wonder of the age. और यही उसकी मार्केट की सबसे अच्छी बात थी कि मतलब किसी की ये नहीं है कि फेमाइन आ गया लोगों के ऊपर वैसे ही मुसीबत है, ऊपर से चीज़ें महंगी हो गई, नहीं, कि मतलब इसका Alauddin Khilji का टाइम ऐसा था कोई भूखा नहीं मरेगा, हर चीज़ इतनी सस्ती कर दी थी इसने कि हर कोई अफोर्ड कर सकता था। अब सैलरी भी कम है तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना, कि भाई मैं कहूँ कि मुझे बहुत कम सैलरी मिल रही है लेकिन चीज़ें भी तो बहुत सस्ती हैं, तो मैं अपनी उस कम सैलरी में भी अपना काम कर सकती हूँ सारा, लेकिन मेरी सैलरी बहुत अच्छी है लेकिन साथ में महंगाई भी बहुत ज़्यादा है, तो वो मुझे बहुत ज़्यादा सैलरी भी कम पड़ जाएगी। इसके टाइम पे ऐसा नहीं था, सैलरी भले ही कम थी लेकिन इसने जो चीज़ें थी, जो एक इंसान की ज़रूरत की चीज़ें होती हैं उनको और भी सस्ता कर दिया था, तो कोई भी अपनी कम सैलरी में आराम से अपनी जो लाइफ है उसको चला सकता था।
Control of the prices of horses was important for the Sultan because without the supply of good horses at reasonable prices to the army, the efficiency of army could not be maintained. इसने जो घोड़े थे उनके प्राइसेस को भी बहुत कंट्रोल में रखा था, क्योंकि किसी भी सुल्तान के लिए घोड़ों का बहुत ज़रूरी है कि भाई उसकी आर्मी के पास अच्छे घोड़े हों, और अच्छे घोड़े के लिए क्या करना पड़ेगा, एक रीजनेबल प्राइस होना चाहिए, तभी तो वो आर्मी में अच्छे अच्छे घोड़े खरीद पाएंगे। तो इसीलिए इसने आर्मी को देखते हुए जो घोड़े थे उनको भी क्या करता था, उनका जो प्राइस था उसको भी कहा कंट्रोल में रखो इस प्राइस को भी, ठीक है। The position of the supply of horses has improved as a result of the conquest of Gujarat. इसलिए गुजरात में ये अच्छा कॉन्क्वेस्ट कर पाया क्योंकि घोड़े काफ़ी ज़्यादा मात्रा में थे इसके पास। Good quality horses could be sold only to the state. जो सबसे अच्छे घोड़े होते थे वो सिर्फ कौन खरीद सकता था, सिर्फ स्टेट खरीद सकता था, और वो स्टेट को ही बेचे जाएंगे जो अच्छी क्वालिटी के घो-, घोड़े होते थे। The prices of the first grade horse fixed by Alauddin was 100 to 120 tankas and while a tattoo not fit for the army cost 10 to 25 tankas. ठीक है, तो यहाँ पर बताया हुआ है जो घोड़े हैं उनका फिक्स्ड प्राइस कितना था। Okay, the price of the cattle as well as of the slave were strictly regulated and Barani give us the their prices in detail. ठीक है, तो यहाँ पर बताया हुआ है कि कैटल हो चाहे स्लेव्स हो, सबके लिए जो जो प्राइस था बहुत ही अच्छे से रेगुलेट किया हुआ था। जो कैटल का प्राइस था, स्लेव्स का प्राइस था, वो जो ये बरानी जो हिस्टोरियन है, ठीक है, इन्होंने अपने जो अकाउंट्स है उसे मेंशन भी किया हुआ है। This shows that a slavery was accepted in the medieval India as a normal feature. और यहाँ बार बार जैसे कि स्लेव वर्ड आ रहा है और उसके लिए प्राइस भी सेव, फिक्स किए हुए हैं, तो इससे ये चीज़ तो क्लियर है कि इस टाइम पर क्या थी, स्लेवरी थी। ठीक है, मेडिवल इंडिया में स्लेवरी को फॉलो किया जाता था और ये बहुत ही नॉर्मल था, तभी तो मार्केट लग रही है उनकी स्लेव्स की। Control of the prices of the other goods, especially of the costly cloth, perfume, etcetera, was not vital for the Sultan. ठीक है, जो प्राइसेस के जो चीज़ें थी, ठीक है, उन सबको बहुत ही अच्छे से कंट्रोल किया हुआ था, चाहे परफ्यूम है चाहे क्लोथ है, ठीक है, कोई भी ज़रूरत का सामान है चाहे सुल्तान का, उसके प्राइसेस को बहुत ही अच्छे से फिक्स किया हुआ था। Probably because it was felt at high prices in this sector would affect prices in general. ठीक है, क्योंकि जो हाई प्राइसेस है आप सबको पता है कि जब उनकी सैलरी ज़्यादा नहीं थी तो यहाँ पर चीज़ें फिर कहाँ से खरीदेंगे, तो इकोनॉमी गड़बड़ हो जाएगी। और it might have been done in order to please the nobility. We are told that large sum of money were advance to the Multani traders for bringing fine quality clothes to Delhi from various part of the country. इस टाइम पे, अ, जो दूसरे, जो दूसरे ट्रेडर्स थे वो बहुत ही अच्छा, जो यहाँ पर ये क्लोथ के बारे में बताया, फाइन क्वालिटी जो क्लोथ है वो दिल्ली लाया जाता था जो मुल्तानी ट्रेडर्स होते थे, और ये काफ़ी महंगा होता था। As a result Delhi become the biggest market for the fine cloth. और देखते ही देखते जो दिल्ली थी वो एक बहुत बड़ी मार्केट बन गई थी एक फाइन क्लोथ के लिए। The price of which was fixed and trader from all the places flocked to Delhi in order to buy it and sell it at a higher price elsewhere. ठीक है, और यहाँ पर उस कपड़े को बेचने के लिए अलग-अलग जगह से लोग आते थे, कुछ उसको खरीदने आते थे, कुछ उसको बेचने आते थे। ठीक है, Realization of land revenue in cash enabled Alauddin to pay his soldier in a cash. ठीक है, जब लैंड रेवेन्यू उसके पास अच्छा खासा आने लगा तो उसने जो उसके लोग थे, उसकी जो आर्मी में जो सोल्जर्स थे, उनको वो कैश में पे करता था। ठीक है, he was the first sultan in the sultanate to do so. ये ऐसा पहला कि दिल्ली सल्तनत का हमने जितना भी टाइम पढ़ा ना, अ, यहाँ पर, अ, 1200 से लेकर 1400 तक, ये पहला ऐसा सुल्तान बना जिसने अपने सोल्जर्स को कैश में सैलरी दी।
A sawar in his time was paid two thirty eight tankas a year. जो कैवलरी मैन होते थे सवार, ठीक है ना, उनको टू थर्टी एट टंकास मिलते थे एक साल के, और अबाउट ट्वेंटी टंकास अ मंथ, आप समझ सकते हो मतलब एक महीने के बीस टंकास। In his, uh, time, sorry, it appears that he was expected to maintain himself and his horses, his equipment out, out of his amount. ये चाहता था कि इसकी जो आर्मी है वो बहुत ही अच्छे से मेंटेन रहे, ठीक है, अपने आप को भी मेंटेन करके रखना चाहता था, अपने हॉर्सेस को भी और जो इक्विपमेंट्स हैं उनको भी, कि एक अच्छी खासी तादाद में हो हमारे पास ये सब चीज़ें, कि कमी ना पड़े। Even then this was not a low salary for during Akbar's time when prices were far higher and a Mughal cavalry received a salary of about twenty rupees a month. Same अगर आप अकबर का टाइम देखेंगे तो उसके टाइम पे भी जो सैलरी मिलती थी हम उसको भी लो सैलरी में काउंट नहीं कर सकते हैं। और अकबर के पास भी एक बहुत, बहुत ही बड़ा, जैसे हम सबको पता है कि जो मुगल कैवलरी वगैरह थी, तो जो मुगलों में जो कैवलरी मैन था उसको बीस रुपये मिलते थे सैलरी के। Actually, a Turkish cavalry during the thirteenth and the fourteenth century was almost a gentleman and expected a salary which would enable him to live as such. In the view of this, a salary fixed by Alauddin was low and the control of the market was through necessary. तो उसमें यही कहा गया है कि इस टाइम पे भले ही लोगों की सैलरी कम थी, लेकिन वो इतनी कम भी नहीं थी कि कोई इंसान अपनी ज़िंदगी ना चला सके, बल्कि वो एक बहुत ही अच्छी जो लाइफ है उस पर आराम से, मतलब उस सैलरी में वो अपनी जो ज़िंदगी है वो जी सकता है बढ़िया, किसी भी कमी को फील करे हुए कि, कि मतलब कोई भी उन पर ऐसा, भले ही फिफ्टी परसेंट लैंड रेवेन्यू जा रहा था उनके पास से, लेकिन उसके बाद भी उनकी लाइफ थी वो अच्छी चल रही थी, क्योंकि चीज़ें बहुत सस्ती थी, उसकी जो मार्केट पॉलिसी थी वो बहुत अच्छी थी। यहाँ पर बताया हुआ है कि फोर्टी एट जीतल मेड अ टंका, ठीक है, जो फोर्टी एट जीतल से उसको मिला के एक टंका बनता है। And Alauddin man was about fifteen K G of today, and अगर आप आज की बात करें तो पंद्रह kilo. Thus the citizen of Delhi could buy for a tanka ninety six K G wheat, ठीक है, तो आप समझ सकते हो कि वो इस एक टंके से वो इतने सारे जो गेहूँ वगैरह खरीद सकते थे, चावल खरीद सकते थे। खुद सोचो टंका का इस्तेमाल करके कितना कुछ खरीद सकते थे। और यहाँ पर उनको कितने टंका मिल रहे हैं पूरे साल के, टू थर्टी एट मिल रहे थे ना, टू थर्टी एट टंकास मिल रहे थे, यहीं कहीं पर मेंशन था, ठीक है, पूरे साल में। और कितना कुछ आ सकता है इनसे। आगे देखते हैं। हिस्टोरियन है वो बताते हैं कि जो मेजर ऑब्जेक्टिव था अलाउद्दीन का मार्केट कंट्रोल करने का वो ये था, was his desire to punish the Hindu since most of the traders were Hindu and it was they who restore to profiteering in food grain and other goods. वो चाहता था कि वो उन हिंदुओं को पनिशमेंट दे, यहाँ पर उन हिंदू ट्रेडर्स को जो बहुत सारी चीज़ों को एक जगह इकट्ठा करके रख लेते हैं फिर उनको महँगे दामों में बेचते हैं। However most of the overland trade to West and Central Asia was in the hand of Khwarezm who were Muslim and also Multanis made of whom were Muslim. Alauddin measures therefore affected this section also of fact which Biruni does not mention, ठीक है। तो जो Alauddin Khilji था वो अपने खासकर उन लोगों को यहाँ पर पनिश करना चाहता था, जैसे कि जो हिंदू ट्रेडर्स वगैरह हैं जो चीज़ों को जोड़ के रख लेते थे और जब कोई किसी बुरा वक्त आ गया, महँगाई बढ़ गई, ठीक है, तब उसको बेचते थे। तो यहाँ पर अब उसने अपनी पॉलिसी ऐसे कर दी थी कि आप चाहे साल भर का सामान ला के रख दो, चाहे आप एक महीने का ला के रख दो, बेच आप उसी दाम में पाओगे उसको। It is not clear whether the market regulation of Alauddin were applied only to Delhi और also other town in the empire. तो इस चीज़ की कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं है कि जो ये रेगुलेशन थी मार्केट रेगुलेशन अलाउद्दीन की, ये सिर्फ दिल्ली तक ही थी या फिर उसके बाकी एम्पायर में भी थी, ठीक है। तो यहाँ पर जो बरानी है वो बताते हैं that the regulation concerning Delhi always tended to be followed in other towns also, कि कहीं ना कहीं दूसरे टाउन में भी ज़रूर रही होंगी। In any case the army was not station not only Delhi but in other town also, क्योंकि जो आर्मी थी वो ऐसा तो नहीं था कि वो सिर्फ दिल्ली दिल्ली में तक थी, जो आर्मी थी वो तो एक टाउन से दूसरे टाउन जाती रहती थी ना, और इस तरह से तो फिर अगर मार्केट पॉलिसी सिर्फ दिल्ली में ही मेंटेन की जाएगी तो कहीं और प्रॉब्लम होगी, लेकिन Alauddin Khilji के टाइम पर तो ये प्रॉब्लम कहीं भी नहीं दिखती है। However we do not have such information to certain in the matter, लेकिन हमारे पास पूरी तरह से ऐसी कोई सर्टेन इन्फॉर्मेशन नहीं है जो हम इस चीज़ को निश्चित कर पाएँ इस मैटर में। It is clear that while the merchant Hindus and Muslims might have complained against the price control, not only the army but all citizens, irrespective of their religious belief, benefited from the cheapness of the food grain and other articles. ठीक है, लेकिन इसमें कहा है कि कुछ हिंदू मर्चेंट और मुस्लिम मर्चेंट ऐसे थे जिन्होंने इस चीज़ के बारे में कंप्लेन करते हैं, ठीक है, जो प्राइस कंट्रोल था इसके बारे में कंप्लेन करते हैं, ठीक है, not only the army but all citizen, ठीक है, कुछ ऐसे लोग रहे हैं जिन्होंने कंप्लेन करी है इस चीज़ के बारे में, ठीक है। अ, लेकिन इस चीज़ से हम ये नहीं कह सकते हैं कि चाहे किसी ने भी कंप्लेन करी हो, लेकिन कहीं ना कहीं जो चीपनेस थी फूड ग्रेन की, जो बहुत सस्ती मिल रहे थे, जो आर्टिकल्स थे, जो और दूसरी चीज़ें थी जो सस्ती मिल रही थी, उससे फ़ायदा सबको कहीं ना कहीं ज़रूर हुआ है। ओके, अब बात करते हैं Agrarian reforms की। Apart from the control of the market, Alauddin took important step in the field of land revenue system. ठीक है, अभी तक तुमने मार्केट की बात करी, अब हम देखते हैं इसके लैंड रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन में इसने क्या चीज़ें करी। He was the first monarch in the Sultanate who insisted that in the Doab land revenue would be assessed on the basis of measuring the land under cultivation. देखिए, ये पहला ऐसा मोनार्क रहा सल्तनत में जिसने ये कहा कि जो एरिया है जहाँ से हम लैंड रेवेन्यू लेते हैं उसको पहले मेजर किया जाएगा कि कितना कल्टीवेशन के अंदर है। मान लीजिए कोई लैंड है वो खाली पड़ी है, अब आप कह रहे हो जिसकी वो लैंड है हमें रेवेन्यू दो, वहाँ पर कुछ होता तो है नहीं, वो कहाँ से लैंड रेवेन्यू देगा आपको, ठीक है भाई। जब वहाँ पर अच्छा प्रोड्यूस ही नहीं होगा तो आप कैसे उससे भी उतना ही टैक्स ले सकते हो जितना कि किसी के लैंड पर बहुत अच्छा प्रोड्यूस हो रहा है आप उससे लोगे। वो तो दे सकता है क्योंकि उसके लैंड पर अच्छा प्रोड्यूस हो रहा है तो वो तो दे देगा आपको फिफ्टी परसेंट, ठीक है, वहाँ से आपको एक अच्छा लैंड रेवेन्यू मिल जाएगा। लेकिन जिसकी ज़मीन ही बंजर है तो वो कहाँ से देगा। तो इसने कहा कि पहले जो कल्टिवेटेड लैंड है उसको आप मेजर करो, उसके अकॉर्डिंग फिर लैंड रेवेन्यू जनरेट करना वहाँ से। This implied that the rich and the powerful in the villages who had more land could not pass on their burden to the poor. इससे किसी के ऊपर बर्डन नहीं पड़ेगा, है ना भाई। कोई इंसान है वो बहुत गरीब है, थोड़ी सी लैंड है उसके पास, उस पर भी सही से कुछ नहीं होता। एक ऐसा इंसान है जिसके पास बहुत सारी लैंड है और बहुत ही फर्टाइल लैंड है उसकी, तो यहाँ कहीं ना कहीं लोगों पर प्रेशर पड़ जाता था क्योंकि टैक्स सबको बराबर देना है। Alauddin wanted that the landlords of the area called Khuts and the Muqaddam, ठीक है, अलाउद्दीन के टाइम पे जो लैंडलॉर्ड होते थे किसी भी एरिया के, उनको खुट्स या मुकद्दम बोलते थे।
Should pay the same tax as the other. उसने कहा कि कोई चाहे कितना बड़ा लैंडलॉर्ड है, ठीक है, टैक्स उसको भी बराबर ही देना है। Thus they had to pay taxes on the milched cattle houses like the others and forgo other illegal seizes which they were in the habit of realising. ठीक है, इसके टाइम पे यहाँ तक जो मैंने कहा ये कैटल हॉर्सेज इन सब पे टैक्स लगता था। Which they were in the habit of realizing. In the picturesque language of Barani, the Khuts and the Muqaddam could not afford to ride on rich captioned, uh, horses or chew bitter leaves, and they become so poor that their wives had to go and work in the house of Muslim. ठीक है, एक पिक्चर्स की लैंग्वेज में जो बरानी है वो बताते हैं कि जो खुट्स और मुकद्दम हैं, ठीक है, वो अफोर्ड नहीं कर पाते थे, अ, जो कि जो बड़े-बड़े जो घौ-, अ, सॉरी, जो हॉर्सेज होते हैं, ठीक है, उनका यूज़ नहीं कर पाते थे। और क्या खाते थे, बीटल लीव्स खाते थे, बहुत पुअर होते थे। उनकी जो वाइफ है वो दूसरे घरों में काम करने जाती थी मुस्लिम्स वगैरह के। तो मतलब एक पिक्चर्स की लैंग्वेज में उसने बताने की कोशिश करी है इस चीज़ को, ठीक है। The policy of direct collection of land revenue by the state, लेकिन ऐसा कुछ था नहीं। अब वो ऐसे एक पिक्चर एक ऐसा क्यों दिखाया है, ठीक है, वो हो सकता है कि उस समय जो लैंडलॉर्ड थे वो नहीं दिखाना चाहते थे कि उनके पास कितनी प्रॉपर्टी है, तो इस तरह की जो इमेजेस है उससे वो ये शो करना चाहते थे कि इन्होंने उनके ऊपर कितने अत्याचार कर रखे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं बनती तो थी नहीं, फिर लैंडलॉर्ड ही क्यों बनेगी किंग के साथ, है ना। अभी तक तो क्योंकि जो बड़े-बड़े लैंडलॉर्ड होते थे पहले वही एक मीडिएटर का तरह काम करते थे, अब वो मीडिएटर ही हटा दिए, उनसे भी कहा तुम भी वैसे ही टैक्स दो जैसे कि दूसरे पीजेंट्स दे रहे हैं, है ना। The policy of direct collection of land revenue by the state based on measurement could not succeed if the Amil and the other local officials were honest. ठीक है, अब ये यहाँ पर लैंड रेवेन्यू जनरेट करने का जो काम है मेजरमेंट के साथ जो किया जा रहा है, ये तभी हो सकता है अगर आपके जो ऑफिसर्स हैं वो ऑनेस्ट हैं। Although Alauddin had given these elements sufficient salaries to enable them to live in comfort. Alauddin ने सोचा कि अगर मैं इनकी सैलरी कम कर दूंगा, ठीक है, तो क्या करेंगे, ये फिर से कालाबाजारी करेंगे। अपनी आप जो अपनी लाइफ है उसको अच्छा करने के लिए, अपनी जो लिवलीहुड है उसको बेटर करने के लिए क्या करेंगे, ये बीच में कमीशन खाएंगे। ठीक है, मैंने इनको रखा हुआ है कि ये रिवेन्यू जनरेट करके मुझे दें, लेकिन ये बीच में उसमें अपनी गोली बनाएंगे। तो यहाँ पर इससे अच्छा मैं ये करता हूँ, पहले मैं इन लोगों की सैलरी इतनी अच्छी कर देता हूँ कि क्या हो, इन्हें बीच में कालाबाजारी करने की ज़रूरत ही ना पड़े। तो इसलिए अलाउद्दीन ने उनकी इतनी सफिशिएंट सैलरी कर दी कि वो अपनी एक कंफर्टेबल लाइफ जी सकें। और बाकी तो यही था कि अगर फिर भी कोई नहीं मानेगा तो उसके लिए पनिशमेंट तो रखे ही है। We are told that for small default they would be beaten and sent to prison. अगर छोटी सी भी गलती हो सकती है तो उसके लिए उनको मारा जाता था और उनको जेल में बंद कर दिया जाता था। Barani says that their life had become so insecure for them and no one was willing to marry their daughters to them. वो बोलता है कि यहाँ पर लोगों की जो लाइफ थी इतनी इनसिक्योर थी कि वो उनकी बेटी से शादी भी नहीं करना चाहता था। No doubt this is an exaggeration because there is now government service was considered to be prestige and thus who held government office which they were Hindus और Muslim were eagerly sought as marriage partner. ठीक है, और as though Barani writes at it was the measures mentioned above were directly solely against the Hindu. यहाँ पे कहा है कि जितने भी जो मेजर्स वगैरह लिए गए हैं ना, खासकर जो Alauddin Khalji ने जो बड़ा स्ट्रिक्ट हुआ है, ये, ये खासकर हिंदुओं के खिलाफ जाके हुआ है। It is clear that they were in the main directed against the privilege section in the countryside, but these can hardly be considered as socialistic measure. लेकिन कहीं ना कहीं ये हम इन्हें एक सोशलिस्टिक मेजर की तरह भी देख सकते हैं, क्योंकि नुकसान तो किसी का नहीं हो रहा, नुकसान तो यहाँ पर उन्हीं लोगों का हो रहा है कि जो हम कह सकते हैं ना, जैसे आज हम बोलते हैं कि अपने देश से अगर आप गद्दारी करते हो तो यहाँ पर भी वही वाली चीज़ है। They were basically design to meet an emergency situation. हमेशा तैयार रहता था किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन में मीटअप करने के लिए ये, ठीक है, अगर कोई भी दिक्कत आती है तो किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो, है ना। अगर मंगोल्स की तरफ से भी कोई अटैक होता है तो उसको भी तुरंत सिचुएशन के साथ कंट्रोल किया जा सके। Perhaps it would have been better for Alauddin to have controlled only the price of essential commodities such as food grain. सबसे पहले ये जो essential commodities होती है ये इन्हीं के प्राइस को कंट्रोल कर सकता है, क्योंकि इंसान खाने के बगैर नहीं रह सकता। But as the contemporary writers, he tried to control the price of everything from the cap to socks, from the combs to needle, vegetable soup, sweetmeats to chapatis, ठीक है। लेकिन ये बताते हैं जो उस समय के जो दूसरे कंटेम्प्रेरी राइटर होते हैं उन्होंने कहा है कि इसने ना केवल फूड ग्रेन बल्कि बाद में इसने हर चीज़ के जो प्राइसेस थे, ठीक है, खाने पीने की चीज़ें, उन सब के प्राइस है उनको बहुत ही कंट्रोल में कर दिया। This lead to vexatious law which were sought to be violated and led to drastic punishment and resentment. अगर कोई भी इसकी बात को नहीं मानेगा तो पनिशमेंट तो उसको मिलना ही मिलना है। Alauddin agrarian policy was certainly harsh and must have affected the ordinary cultivators also, ठीक है, और काफ़ी ज़्यादा हार्श पनिशमेंट होती थी, ठीक है। But it was so burdensome as to drive them into rebellion or flight. The market regulation of Alauddin came to end with his death. और कोई भी नहीं चाहता था कि वो Alauddin Khalji से किसी भी मुद्दे पे इस तरह की चीज़ों पे लड़े या कुछ ऐसा करे कि जो मुसीबत आ जाए उनके तरह को पता था कि भाई छोड़ने वाला तो ये है नहीं। अब ये सब चीज़ें चलती रहती हैं और ये सब चीज़ें कब एंड होती है, जब अलाउद्दीन की डेथ हो जाती है। But it did achieve a number of gain and we are told by Barani that that the regulation enabled Alauddin to raise a large and efficient cavalry. Alauddin ने अपने टाइम में बहुत ही अच्छी, बड़ी और बहुत ही एफिशिएंट जो कैवलरी थी उसको मेंटेन करके रखा था, जो किसी को भी हरा सकती थी, मंगोल्स को भी हरा सकती थी। With a great slaughter and to drive them beyond the Indus. जो बार बार जो मंगोल्स भारत में घुसने की कोशिश करते थे उनको वापस से इंडस से ही वहीं से वहीं भगा दिया करती थी। The land revenue reforms of Alauddin marked as an important step towards closer relationship with the rural areas. ठीक है, and some of the measures were continuously by his successor. ये जो भी अपने टाइम पे जो भी रिलेशनशिप बना के रखता है लोगों के साथ, रूरल जो एरियाज थे उनके साथ इसकी, इसकी काफ़ी अच्छी क्लोज रिलेशनशिप थी, ठीक है। भले ही उनसे फिफ्टी परसेंट ये ले रहा था लैंड रेवेन्यू, लेकिन उस हिसाब से इसने मार्केट प्राइस भी तो कंट्रोल कर रखे थे। ये जो चीज़ें थी, जो इसके बनाए हुए जो मेजर्स थे, वो जो आगे इसके सक्सेसर आते हैं वो भी कंटिन्यू रखते हैं। And later provided a basis for the agrarian reforms of Sher Shah and Akbar. यहाँ तक कि इसी की जो पॉलिसी थी आगे चल के जब शेर शाह सूरी आएगा, अकबर आएगा, तो वो भी इसी की मार्केट पॉलिसी को फॉलो करेंगे। और आप सबको पता है उनके टाइम पे भी जो ये सब जो मार्केट रिफॉर्म्स थे वो बहुत अच्छे थे। तो यहाँ पर हमने देख लिए है कि जो एक्सपेरिमेंट्स और जो इंटरनल रिफॉर्म्स हुए हैं खिलजी डायनेस्टी के टाइम पे, Alauddin Khalji ने जो करे, ठीक है। तो इस वाले लेक्चर के लिए इतना ही। हमारा जो नेक्स्ट पार्ट होगा उसमें हम पढ़ेंगे मोहम्मद तुगलक के बारे में कि मोहम्मद तुगलक के क्या एक्सपेरिमेंट थे, और ये बड़े ही आपको इंटरेस्टिंग मिलेंगे, ठीक है। और इस लेक्चर के लिए इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.